आज मैं आपके लिए Budhvar vrat katha लेकर आई हूँ। Budhvar एक महत्वपूर्ण ग्रह है। बुध को बुद्धि का कारक माना जाता है। इतना ही नहीं, अगर कुंडली में बुध खराब है तो मनुष्य अपने जीवन में कभी भी तरक्की नहीं कर सकता। बुध को व्यापार, बहन, बेटी का कारक भी माना जाता है। इस दिन भगवान श्री Ganesh जी की पूजा की जाती है। भगवान Ganesh, जिन्हें विघ्नहर्ता भी कहा जाता है, उनकी पूजा अर्चना करने से जीवन के सभी दुख दूर हो जाते हैं। इस दिन व्रत रखने का विधान है। अगर कोई इस दिन सच्चे मन से Ganesh जी की आराधना करता है तो उसके जीवन में धन और सुख समृद्धि की कमी नहीं रहती है। इस दिन ग्रह शांति के लिए भी पूजा की जाती है। इस व्रत में दिन या रात में एक ही बार भोजन करना चाहिए। इस व्रत के समय हरी वस्तुओं का दान करना श्रेष्ठतम होता है। साथ ही Budhvar की कथा सुनकर आरती के बाद प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। इस व्रत का प्रारंभ शुक्ल पक्ष के प्रथम Budhvar से करें। 21 व्रत रखें। समतापुर नगर में मधुसूदन नामक एक व्यक्ति रहता था। एक बार मधुसूदन अपनी पत्नी को विदा कराने अपनी ससुराल गया। वहां पर कुछ दिन रहने के पश्चात सास ससुर से अपनी पत्नी को विदा करने को कहा, किंतु सबने कहा कि आज Budhvar है, आज के दिन गमन नहीं करते। वह व्यक्ति किसी प्रकार भी नहीं माना और हठधर्मी करके Budhvar के दिन ही पत्नी को विदा करा के अपने नगर को चल पड़ा। रास्ते में थोड़ी ही दूर चला था कि उसके रथ का पहिया टूट गया और उसकी पत्नी को बड़ी तेज प्यास लगी, तो उसने अपने पति से कहा, मुझे बहुत जोर से प्यास लगी है। तब वह मधुसूदन रथ से उतरा और लोटा लेकर जल लेने के लिए चला गया। फिर जैसे ही वह व्यक्ति पानी लेकर आया तो यह देखकर आश्चर्यचकित रह गया कि ठीक अपनी ही जैसी सूरत तथा वैसे ही कपड़ों में उसने अपने पत्नी के साथ व्यक्ति को पेड़ के नीचे बैठे देखा। उसने क्रोध से कहा कि तू कौन है जो मेरी पत्नी के पास बैठा हुआ है? दूसरा व्यक्ति बोला कि यह मेरी पत्नी है, इसे मैं अभी ससुराल से विदा करा के लेके आया हूँ।
वे दोनों आपस में झगड़ने लगे। तभी राज्य के सिपाही आकर लोटे वाले व्यक्ति को पकड़ने लगे। स्त्री से पूछा, तुम्हारा असली पति कौन सा है? तब पत्नी शांत ही रही, क्योंकि दोनों एक जैसे थे। वह किसे अपना असली पति कहे? वह व्यक्ति ईश्वर से प्रार्थना करते हुए बोला कि हे परमेश्वर, यह क्या लीला है कि जो सच्चा है वह झूठा बन रहा है। तभी आकाशवाणी हुई कि मूर्ख, आज Budhvar के दिन तुझे गमन नहीं करना था और तूने किसी की बात भी नहीं मानी। यह सब लीला बुद्धदेव भगवान की है। तब उस व्यक्ति ने बुद्धदेव जी से प्रार्थना की और अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी। तब बुद्धदेव जी अंतर्ध्यान हो गए। वह अपनी स्त्री को लेकर घर आया। उसके बाद दोनों पति पत्नी ने नियम पूर्वक Budhvar का व्रत किया। जो व्यक्ति इस कथा को सुनता है तथा सुनाता है उसको Budhvar के दिन यात्रा करने का कोई दोष नहीं लगता। उसको सब प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। व्रत वाले दिन सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर सबसे पहले आप भगवान की प्रतिमा को स्थापित करें। चौकी पर एक लाल कपड़ा बिछाएं और प्रतिमा स्थापित करें। फिर कुमकुम, अक्षत, घी और अगरबत्ती से Ganesh जी का पूजन करें। इसके बाद ओम गण गणपते नमः का जप करें। फिर कहानी सुनें। Ganesh जी की पूजा में तुलसी का प्रयोग ना करें। Ganesh जी की पूजा में टूटे और गीले चावल का प्रयोग भी ना करें। आपको Ganesh जी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। Ganesh जी की पूजा में फूलों का विशेष महत्व है। दुर्वा Ganesh जी को अधिक प्रिय है, इसलिए उनका अभिषेक दुर्वा से करें। इससे Ganesh जी मनोवांछित फल देते हैं। ओम गं गणपते नमः।